हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है संजय और आप देख रहे हैं technical helph यूट्यूब चैनल। आज हम दाल के बारे में बात करेंगे। दाल एक ऐसा फलीय सब्जी है जो हर घर में बनाया जाता है, चाहे वो देश हो या विदेश हो, हर जगह इसकी मांग भरपूर रहती है। तो इसके टाइप के बारे में आज जानेंगे। कुछ टॉप सेवन टाइप हमने चूज किया है, उसी के बारे में जानते हैं। सबसे पहले आता है हमारा उड़द दाल, बीना मूंगा जिसका इंग्लिश नाम है। यह काले होते हैं, इसका छिलका हटाने के बाद सफ़ेद रंग का होता है, जिसे हर घर में यूज किया जाता है। और सेकेंड नंबर आता है मूंग दाल, मूंग बीन जिसका जिसे इंग्लिश में भी बोला जाता है। मूंग दाल हरे रंग का होता है, जिनका छिलका हटाने के बाद हल्के पीले रंग की हो जाती है। भारत और दक्षिण एशिया में ज़्यादा उपयोग किया जाता है मूंग दाल का। तीसरे नंबर पर आता है masur दाल, रेड लेंटिल इसका इंग्लिश नाम है। लाल masur भारत की एक स्वादिष्ट दाल है। पारंपरिक महाराष्ट्रीय रेसिपी जिसे अक्खा masur कहा जाता है और masur दाल के साथ प्रसिद्ध दाल मखनी की बहुत लोकप्रिय सामग्री है। हमारा चौथे नंबर पर आता है chana दाल, से बंगाल ग्राम। chana दाल मतलब ग्राम chana का दाल। ये chana दाल प्रोटीन में उच्च होता है। वैसे तो प्रोटीन में सभी उच्च ही होते हैं दाल, परंतु chana दाल जिसमें प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है। arhar तुअर दाल, येलो पिजन पी जिसे इंग्लिश में बोला जाता है। पीले arhar की दाल को हिंदी में तूर दाल या arhar दाल के रूप में भी जाना जाता है। छठे नंबर पर आता है हमारा मटकी दाल, इसे moth बीन कहा जाता है। moth बीन्स या मैट बीन आमतौर पर अंकुरित के रूप में उपयोग किया जाता है और महाराष्ट्र में खाया जाता है। वह इस दाल में रोग प्रतिनिधि क्षमता अधिक होती है।
रोग से लड़ने के लिए प्रतिरोधी क्षमता इसको बढ़ाता है। हमारा लास्ट और सातवें नंबर पर आता है कुल्थी दाल, इसे कुर्थी भी कहा जाता है और इसका इंग्लिश नाम है हॉर्स ग्राम, मद्रास ग्राम या हॉर्स ग्राम भी बोला जाता है। भारत में यह दाल से एक है। इस दाल का उपयोग आयुर्वेदिक दाल के रूप में भी किया जाता है। कुर्थी का इस्तेमाल अगर किसी के पेट में भी पतली हो गया है तो उसे भी नष्ट करने के लिए इसे आयुर्वेद में इस्तेमाल किया जाता है। तो इस तरह हमने देखा कुछ दाल के टाइप्स। तो नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे कुछ इसी तरह जानकारी के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।